नमस्कार, आज का हमारा एपिसोड ये प्रोग्राम एक ऐसे NGO को समर्पित है जो लोगों की सेवा करते आएं, और समाज की सेवा उन्होंने बहुत किये हैं, गौर्मिंट को बहुत सपोर्ट किया है, कि वो समाज की सेवा कर सकें, और अपनी तरफ से भी उन्होंने एस हर तरी खापक हैं श्री मंगला माता जी और श्री भोले जी महाराज अभी आपने देखा होगा कि उत्राखंड में अगस्ट 2017 में बहुत बाड आई बारिश हुई जगा जगा बादल फटे लैंड स्लाइडिंग हुई जिसकी वजह से वहाँ पर खेती की जमीन भै गई लोगों के सर पर सर पे से च्छत हट गई उनके पास रहने तक की जगा नहीं रही उनके मवेशी मारे गए या उनके परिवार के मुख्य सदर से हैड ओफ फैमिली मारे गए अब उनके पास घर में अर्निंग सोर्स खतम हो चुका है इवन प्रॉपर दवाईया नहीं अपना इलाज करान के लिए रहने के लिच्छत नहीं है खाने के लिए अन नहीं है ऐसे में हंस फांडेशन आगे आया श्री मंगला माता जी आगे आई और उन्होंने वहां के मुख्या मंत्री सीम श्री त्रिवेंदर सिंग रावत के आवास्थान पर जाकर उनको एक करोड़ चौन सट लाग पचास अजार उपे की मदद की उन्होंने यह कहा कि अब यह जो पैसा है यह गवर्मेंट एक बहुत अच्छे काम में लगाएगी जिसे कि जिन लोगों के पास रहने के लिए जगा नहीं है जो बेगर हो चुके हैं उनके पास खाने तक के पैसे नहीं है या बच्चों के स्कूल जाने के लिए स्कूल नहीं बचा एजूकेशन खतम होगी सड़नली जो अलमस्त अभी रोड पर हैं ऐसे में गवर्मेंट उनकी हल्प करने की कोशिश करेगी उस पैसे से जैसे कि हॉस्पिटल्स करेगी मेडिशन वहां तक पहुचाएगी उनके घर तक मुचाएग हन्स फांडूशन एक ऐसा फांडूशन है जो हमेशा कर्म में विश्वाश करता है और वो कभी भी जादा सामने नहीं आते हैं मीडिया के या किसी भी और फंक्शन में उनका विश्वाश यह है कि सिर्फ कर्म करते रहो पल देना उपर वाले का काम है और इसी विश्वाश के साथ वो हमेशा चलते आये हैं और बहुत सारे लोगों के प्रेणा श्रोत बने है तो हम भी चाहते हैं कि आप भी उनसे प्रेणा लें और ऐसे ही जिसकी जितनी कैपसिटी है हेल्प करने की कोशिश करें समाज की काम आ सकें तो उमिद करते हैं कि यह एपिसोड और यह वाला प्रोग्राम भी आपको हमारा पसंद आएगा तो प्लीज आप लाइक किजिए शेर किजिए सब्सक्राइब किजिए थैंक यू सो मच